नमस्कार, शुभ रविवार। आइए आज चर्चा करते हैं शिरीष कुंदर वाले मामले में, जो आज हमने बल्कि कल खबर पड़ी, समाचार आया कि एक बेहुदा निर्देशक ने, कहानीकार ने, शायद वो फराह खान के पति भी हैं, उन्होंने बहुत जाहिलाना हरकत करते हुए माननीय मुख्यमंत्री के बारे में अपशब्द कहे। निश्चित तौर पे ये बात हर पढ़े लिखा आदमी कंडम करेगा। किसी कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसने कभी भी ज़िंदगी में कोई अपराध नहीं किया हो, और जो ये कहता है कि उसने ज़िंदगी में कोई अपराध नहीं किया है, इसका मतलब वो बहुत शातिर अपराधी है, अपराधी भी है, झूठा भी है। तो अपने आप को झांके पहले कि आप कौन हैं, आप क्या हैं, फिर किसी को आरोपित करें। आप किसी को कहना बहुत आसान है, लेकिन सुनने में कष्ट होता है, और वह भी एक माननीय निर्वाचित मुख्यमंत्री जी को या किसी को भी। हमारी संस्कृति नहीं कहती कि हम अपशब्द कहें। ये तो मामला हो गया सामाजिक। अब आते हैं कानूनी पहलू पर। अब खबर ये छपी है कि ऑनरेबल हाई कोर्ट की खंडपीठ ने, जिसे पढ़े लिखे लोग डिवीज़न बेंच कहते हैं और यूट्यूबर्स और व्हाट्सएप इंडस्ट्री वाले जो हैं वो उसे डबल बेंच कहते हैं। कई वकील भी कह देते हैं, कई जजेस भी कह देते हैं, सुनते रहते हैं, सहते रहते हैं, लेकिन कहते नहीं है कि, लेकिन उसका खंड का मतलब होता है खंड विकास अधिकारी जैसे होते हैं, ब्लॉक्स होते हैं, डिवीज़न होती हैं, तो डिवीज़न बेंच है वो, डबल बेंच नहीं है। उसमें याचिका योजित की गई। ये बहुत पुराना मामला है, छः सात साल से पुलिस इसमें जांच कर रही है, लेकिन अब तक इसमें जांच पूरी नहीं हुई है, विवेचना पूर्ण नहीं हुई है, कोई एक सौ तिहत्तर की आख्या न्यायालय में संदर्भित नहीं की गई है। आपको बेसिक ज्ञान होगा कानून का। एफ आई लिखी जाती है किसी कॉग्निजेबल ऑफेंस की, उसमें इन्वेस्टिगेशन होता है, इन्वेस्टिगेशन होने के बाद एक सौ तिहत्तर की आज्ञा न्यायालय में दी जाती है। उसमें अपना विवेचक अपनी राय देता है कि अपराध कारित हुआ या नहीं हुआ, किस किस व्यक्ति ने कारित किया है, क्या क्या अपराध कारित किया है, या कोई अपराध कारित हुआ या नहीं हुआ है, या अभियुक्तों ने किया है या नहीं किया है। वो रिपोर्ट आती है वन फिफ्टी वन में, कौन मुलजिम जेल में है, कौन गिरफ्तार हो चुका है, कौन फरार चल रहा है, किसके खिलाफ बयासी तिरासी हो चुकी है, ये होता है।
अब इसमें ऑनरेबल हाईकोर्ट ने आदेश किया है और ये आदेश बहुत चर्चा में है, क्योंकि इसलिए नहीं कि ऐसा आदेश पहली बार हुआ है, क्योंकि ये अति विशिष्ट लोगों से संबंधित है। मैं इस बात पे ज़्यादा ज़ोर दे रहा हूँ कि कानून तब चर्चित हो जाता है जब उसमें बड़े आदमी इन्वॉल्व हो जाते हैं, बदल जाता है कानून कई बार, जैसे विकास यादव केस में, जैसे जैसिका लाल वाले केस में, जैसे निर्भया कांड में चर्चित थे केस, चावला हत्या केस चर्चा में नहीं आया, मुलजिम छूट गए। चार साल के बच्चे के साथ रेप किया वेस्ट बंगाल में, अभी का जजमेंट साल डेढ़ साल का बरी कर, रेयरेस्ट ऑफ the case नहीं माना गया। और भी ऐसे गंभीर अपराध जहाँ पे मल्टीपल मर्डर तो नरसंहार हुए हैं, उसमें गंभीर केस नहीं माना गया, रेयरेस्ट ऑफ the case नहीं माना गया। राजीव गांधी जी की हत्या rarest of the rare case नहीं मानी गई, Bilkis Bano rarest of rare case नहीं माना गया। लेकिन क्योंकि दिल्ली में हुआ था, मशालें आई, कैंडल आया, इंडिया गेट पर प्रदर्शन हुआ, तो कई लोगों को फांसी हो गई। तो इसलिए चर्चा में वही केस आते हैं जैसे विकास यादव में कई केस ऐसे हैं जिसमें सेम सेट ऑफ एविडेंस और इससे बेटर सेट ऑफ एविडेंस में एक्यूज को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ा है, लेकिन चर्चित केस था, केस ऑफ नो एविडेंस जैसे Lal, because the accused person were और their families were known, इसलिए जजमेंट पता है क्या आया। तलवार दंपत्ति सारे केस और ऐसे कई केस हैं। तो यहाँ पे क्योंकि इसमें माननीय मुख्यमंत्री के खिलाफ बात की गई थी तो इसलिए चर्चा में आया है। पुलिस की विवेचना पे किसी तरह की टिप्पणी करने का अधिकार किसी भी संवैधानिक न्यायालय को नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट निर्धारित कर चुकी है। अब ये सही है ये गलत, ये अलग बात है। ये भी सोचने योग्य बात है, क्या पुलिस जैसे विवेचना करे कर सकती है? किसी मुलजिम गिरफ्तार करना चाहे कर सकती है? किसी मुलजिम का को गिरफ्तार नहीं करना चाहे कर सकती है? क्या मामूली मुकदमों में मुलजिमों को पकड़ सकते हैं, दो दो दिन थाने में रखें, एनकाउंटर्स करें, गोलियां मारे, पैरों में गोली नहीं लगे हमेशा, कर सकती है क्या? न्यायालय सोचे इस बात को, मैं नहीं सोचूंगा।
तो मैं इस बात कर रहा था कि ये जो केस है इसमें ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा है कि विवेचना न्याय संगत हो, बिना किसी दबाव के हो, इम्पार्शियल हो और एक्सपीडाइट किया जाए छः सात साल बाद। क्या कोई विवेचना ऐसी है जो आयु कहेगा कि ये न्यायपूर्वक नहीं है, या आयु मानेगा कि ये इम्पार्शियल नहीं है, या शिकनी की जा रही है। अब मैं इस पर कानून बताता हूँ आपको। कानून ये है, क्योंकि यूपी में केस हुआ है, यूपी पुलिस रेगुलेशन एक्ट, जिसे आम तौर पे अधिवक्ता नहीं पढ़ते, जिन्हें कानून विद नहीं पढ़ते, न्यायालयों में पेश नहीं करते, जिस कान, जिस धाराओं को, जिस एक्ट को, और अधिकांश पुलिस अधिकारी भी उसको नहीं जानते। मेरे कई पुलिस अधिकारियों से बात होती है, जेरा करते हैं, उन्होंने भी आमतौर पे अपना यूपी पुलिस रेगुलेशन एक्ट या तो नहीं पढ़ा होता या समझा नहीं होता। यूपी पुलिस रेगुलेशन एक्ट में स्पष्ट दे रखा है कि साठ दिन के अंदर चार्जशीट दी जाएगी। लोगों की गलतफहमी कुछ और है। लोगों की गलतफहमी है कि साठ दिन में चार्जशीट नहीं देंगे तो क्या होगा। देखिए, सीआरपीसी अलग है, पुलिस रेगुलेशन अलग है। पुलिस रेगुलेशन जो नहीं मानेगा उसके खिलाफ धारा सात पुलिस एक्ट में कार्रवाई होगी, जो आज तक कभी नहीं की गई है। अगर छः साल से विवेचना पेंडिंग है तो पुलिस रेगुलेशन में उन आई के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हुई? इस बात के लिए हाईकोर्ट ने कोई आदेश पारित नहीं किया। हम लोग रोज ऐसे रिट करते हैं जहाँ पे वादी सोचता है कि गवाहों के बयान नहीं लिए जा रहे, गवाहों के बयान गलत लिए जा रहे हैं, विवेचना में देर हो रही है, अभियुक्त गिरफ्तार नहीं किए जा रहे हैं, निष्पक्षता से नहीं की जा रही है, तो ऑनरेबल हाई कोर्ट ऐसे रेट में लगातार एक स्टीरियोटाइप्ड ऑर्डर पास करता है जो कभी चर्चा में नहीं आता, क्योंकि उसमें कुंदर या माननीय मुख्यमंत्री नहीं होते। हर केस में जो आर्टिकल 226 में वादी दायर करता है, निकाल लीजिएगा रिकॉर्ड, उसमें यही आदेश पारित होता है जो अब चर्चा में आ रहा है, क्योंकि उसमें कुछ महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं। हर केस में छपा छपा स्टीरियोटाइप ऑर्डर हो जाता है कि इम्पार्शियल, एक्सपीडिशियस, फेयर इन्वेस्टिगेशन करेगा। इसे जा आर्टिकल 226 का मतलब यह नहीं है। जहाँ तक हम लोग समझते हैं, जहाँ जो बात न्यायालय में प्रस्तुत की जाती कि why this officer has refrained himself from following the provisions of UP Police Regulation Act, under which you have to file a complete the investigation within 60 days.
सीआरपी से मत जाइए, सीआरपी से अलग व्यवस्था है। उसने दे रखा है कि अगर दस साल तक का अपराध है और साठ दिन में चार्जशीट दाखिल करती हो और मुलजिम जेल में हो तो उसको बेल मिल जाएगी और कुछ नहीं। बेल नहीं दे पाता, जेल में रहे। साठ, दस दस साल से ऊपर का अपराध है, नब्बे दिन में बेल मिल जाएगी अगर जवाब दे देने को तैयार है, नहीं तैयार है तो जेल में रहेगा। फिर चार सौ जो प्रोविजन दूसरा है चार सौ छत्तीस है, क्या है वो कि आधी सजा काट करके उसको बेल दे दी जाएगी, वो चल के पे छोड़ दिया जाएगा, वो अलग बात है। मैं पुलिस रेगुलेशन की बात कर रहा हूँ। क्या ऑनरेबल ऑनरेबल हाई कोर्ट ने आज तक किसी वक्त अधिवक्ता ने कहा है कि एज पर पुलिस रेगुलेशन एक कानून है जो नेतृत्व करता है यूपी पुलिस फोर्स को, उसके अंतर्गत सात दिन में चार्जशीट क्यों नहीं दी? क्या वजह थी? ऐसा आदेश कभी पारित नहीं हुआ है। इन बातों पर गौर करना चाहिए, पुलिस को जांच शीघ्रता से करना ही चाहिए और कोई विलंब होता है किसी अधिकारी द्वारा जानबूझ के या लापरवाही से बिना किसी कारण के, तो निश्चित तौर पे दफा सात की कार्रवाई करके उनको पुलिस वालों को निकाल देना चाहिए और ऑनरेबल हाई कोर्ट को भी डायरेक्ट कर देना चाहिए मैंडेमस में, in the form of mandamus, कि भाई proceed under section seven of police act, सिर्फ एक्सपीडाइट। ऑनरेबल हाई कोर्ट के आदेश आते हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का एक मेरे केस में जिसमें मैं वादी था, उसमें एक ऑर्डर आया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से कि इफ पॉसिबल एक्शन नहीं देते, वो रिक्वेस्ट करते हैं कि रिक्वेस्टेड कि इसको तीन महीने में, शायद मेरे हाथ मुझे याद है, इसको तय कर दिया जाए। हम्म, उसके बाद वो शायद छः साल बाद तय हुई थी ऑनरेबल हाई कोर्ट से। तो एक्सपीडिशनली क्या होता है सबको पता है, हर वकील को पता है एक्सपीडिशनली क्या होता है। मर्डर केसेस में जहाँ होता है छः महीने के अंदर एक्सपीडाइट कर देंगे आप, केस को करेंगे, जबकि डायरेक्शन होती है हाई कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को डायरेक्शन नहीं दे सकता, हाई कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को डायरेक्शन देता है, लेकिन उसके बावजूद मुकदमे चलते रहते हैं, चलते रहते हैं, डेट लगती रहती रहती है, हड़ताल होती रहती है, वर्क सस्पेंड होता है, जैसा आप छुट्टी पे होते हैं और केस चलते रहता है, चलते रहते हैं, फिर जेल में रहता है। जब जब बाहर हो तो उसके मज़े हैं। तो ये क्योंकि कुंदर वाला मामला था, एक फिल्म निर्देशक ने ये अपराध किया है। हालांकि यहाँ पे भी मेरा मानना ये है कि दफ़ा 500 में व्यक्ति को अधिकार है मुकदमा दायर करने का अगर उसकी मानहानि की गई है तो। Sixty five A eight I T act पर ठीक है, लेकिन वो भी एक बार पढ़ना पड़ेगा, दोबारा पढ़ना पड़ेगा। वहाँ पे क्लासेज हैं, वर्ग वर्ग वगैरह हैं, किसी वर्ग को किसी को पर्टिकुलर व्यक्ति के लिए शायद वो नहीं आता, लगातार आ रहा है, छप रहा है, मुकदमे दर्ज हो रहे हैं, लेकिन राष्ट्रपति जी और माननीय महामहिम माननीय राष्ट्रपति गवर्नर साहब, इनको एग्जम्पशन है, इनकी दफ़ा पाँच सौ का मुकदमा कोई और कर सकता है, लेकिन बाकी केसेस में व्यक्ति को अपने आप ही मुकदमा करना पड़ेगा। इस पर भी आप डिबेट करने को तैयार हैं। पता नहीं क्यों इस बात पर बहस की जाती, अदालतें इस बात पर क्यों नहीं संज्ञान लेती। अदालतों को पता नहीं है क्या क्या कहते हैं, जो एक सौ पचानवे सी से लेकर एक सौ निन्यानवे तक बार है, उसमें यह भी बार दफ़ा पाँच सौ का मुकदमा वही करेगा जिसकी डिफेमेशन हुई होगी। तो ये सब बातें हैं, इस पर चर्चा होनी चाहिए, निर्णय आना चाहिए। तब नहीं जब कोई माननीय हो, चाहे कुंदर्य हो, चाहे यादव हो, चाहे शर्मा हो, अच्छे विशेष व्यक्ति हो, राजीव गांधी गांधी हत्याकांड हो, बिल्किस बानो, तब भी जबकि एक आम आदमी का मुकदमा हो, क्या आम आदमी को जांच चार्जशीट विवेचना करवाने का अधिकार नहीं है? क्या आम आदमी की विवेचना साठ दिन में नहीं होनी चाहिए पूरी? ये बात सोचने लायक है। कानून को कहीं ना कहीं बदलना पड़ेगा, इसको सर्वव्यापी बनाना पड़ेगा, इसको सबके लिए सुलभ बनाना पड़ेगा। आम आदमी, अभी खबर आई थी अट्ठारह साल की सज़ा, नाम सुनकर के दे दी साहब ने, जो लग रहा है मुझे दो दो साल की, नौ केसेस में इलेक्ट्रिसिटी एक्ट में, जो कि लगभग सिविल केस है। कौन नहीं कर रहा बिजली की चोरी? बड़ी इंडस्ट्रीज कर रही है, कोई बता दीजिए बड़े से बड़ा व्यापारी जो चोरी ना कर रहा हो बिजली की, पानी की। कौन ऐसा है जो इनकम टैक्स से चोरी नहीं कर रहा हो? लेकिन व्यक्तिगत व्यक्ति पे अट्ठारह साल की सजा, that to consecutive, जबकि एक साल में तीन केस अगर एक जैसे होते हैं तो इकट्ठे चलेंगे वो। खैर ये तो जैसा आपकी मर्जी, तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सही किया, बहुत ठीक इलाज किया, लेकिन ऐसे अधिकारियों के खिलाफ एडमिनिस्ट्रेटिव जांच भी होनी चाहिए जो इस तरह के जजमेंट दे देते हैं, जो बायस जजमेंट देते हैं। कई लोग हैं जो बायस जजमेंट दे रहे हैं, व्यक्तिगत आधार पर दे रहे हैं। अगर लगता है सुप्रीम कोर्ट के बायस जजमेंट है, गलत जजमेंट है, इलॉजिकल है, इलीगल है, तो there should be some type of administrative action against the officers जो कानून को जानते हुए भी कानून की अवहेलना कर रहे हैं। धन्यवाद।